और यह जो समण है यह क्या है तरसल समण और जो संग है समणों का संग है यह दो सब्ध है यह बड़े करांती के और बड़े कमाल के सब्ध है और बहुत सारे लोग इस पर प्रसंद करते हैं कि यह समण क्या है और संग क्या है हम यहां step by step से बताते चलेंगे तो आज समण और संग के वारें बात करेंगे क्योंकि आपको हर्जी के जवाब देना है और कोई-कोई हमारा जो ज़्यादा किताब पढ़ा लिखा आदमी है वो आपसे यह कहेगा कहां लिखा है समण संग दिखाना कौन सा समण संग था अरे भिकुओं का संग था भिकुणियों का संग था आपसे बहस करेगा आपको किताबों के बारें पता नहीं है आपको जानकारी है नहीं और वो जो किताब पढ़ रहा है वो किताब वो पढ़ करेंगे और औरों को भी देंगे जो आपने देखा होगा कि कुराना सब्दे कहते हैं अरे इनमें आपस में ठन गई ठन गई ठन गई का मतलब होता है आपस में टक्राव हो गया ठन हो गया ठन हो गया यानि कि यह लड़ रहें जढ़ रहें इस ठन गई से अगर इसमें संग ज बाद में इसको संग कहने लगे, संग और संग और साथ साथ, समंग को साथ साथ बोलते हैं, तो इसका मत्द यह है कि साथ साथ रहने वाले उनमें ठन गई, ठन की अवाज आने लगी, जैसे दो बतन में ठन की अवाज आती है, तो जगड़ा हो गया, तो संग ठन जो टर्म है, वो जोडने की नहीं है संग ठन जो टर्म है वो है साथ साथ रहने वालों में मत भेद की और ठन की आवाज आने की इसलिए कहते हैं ठन गई और जो असली टर्म है वो है संग और संग और संग दोनों एक ही बात है कहते हैं हम संग संग हैं साथ साथ हैं इसलिए संग जो सब्द है वो कहीं गायब नहीं हुआ संग कहीं खतम नहीं हुआ संग संग से ही संगम बना हुआ है जो संगम से संगम बना हुआ है और संगती से संगती बना हुआ है कि सारे सारे संग और संग वाले और सासात वाले एक की सब्द है इसलिए हम आज भी संग संग रहते हैं और साथ साथ रहते हैं तो यह जो संग है यह बहुत प्राचीर है और संग का मतलब होता है अटेश्मेंट यानि के जुड़ा यानि जुड़ना जुड़ना का मतलब संग है तो संगती का मतलब है जहां हम बैठके बात करते संग ही का मतलब है जो उसमें पार्सिपेट करते हैं जो हिस्सा लेते हैं जुड़ने में हमको संग ही बोलते हैं और संग भेदक और संग घातक भी होते हैं जो जुड़े हुए लोगों को भेद करते हैं अंतरक करते हैं या जो जुड़े हुए लोगों को तोड़ते हैं हमको को संग बोलते हैं तो यह संग सब्द है यह संग बहुत ज्युग है पहले यानि जो झूरम्द संग यह जो होता था न संग चार प्रकार के भुद्धर में बताये थे एक खुय का संग एक हमारे जैसे הन मेल जो उपासक बोलते थे मतलब ऑप ऑस रारे के जो उपासिका को तो उपासक और उपासिका का मतलब यह नहीं है कि आप भिक्वर भिक्वरी बने जा रहे हैं उपासक उपासिका का मतलब है कि आप किसी के साथ में बैठ कर उपासन पर बैठ कर कुछ सीख रहे हैं उसको उपासक बोते हैं इसको आप इसुडेंट भी बोल सकते ह पासका और «पासिका का », यानि हमारी जैसे साधवार का संग ज्यहां इकड़ करें, तो समन सब्द क्या है? जो समन सब्द है, ये बड़ा करांतिकारी सब्द है, और ये समन सब्द कहीं गया नहीं है, इसको उन्होंने सिर्मन करके बदला है, क्योंकि शे और आधरे हमारे होता नहीं, तो उसनोंने बदला है, मगर समन सब्द को पूरी तरह से खतम कर दिया, समन सब्द नहीं मिलेगा आपको, आपको समन सब्द कहीं नहीं मिलेगा, और समन सब्द को किताबों से भी mix करके खतन गरने की कोशिस कि विए उद्ध के कुछ साहित्य में समणा चे वम्रा आता है सम्णा चे वम्रा और वम्रा को जिन्होंने लिखा बाद में वो ब्रहम्र सब्द किया बाहर का सब्द है मगर वम्र जो सब्द है वो हमने उनको दिया है तो कैसे इसको अच्छी त तुक्रे तुक्रे किये गहे हैं। खाली 743 जातिов में इंहीं तोड़ा गया हैं। 29,000,000 संथरों में हम अपनी पहचान में भी तूटे थे तुटें हैं और कि पहचान तूटती हैं। उनकी तो जड़ दलित का मतलब सादिक जो अर्था आज की समय दिया गया है वो है दवा हुआ नीचे जो किसी के नीचे दबा हुआ है अगर इसको पद दलित बोलते हैं तो पैरों के नीचे दबा हुआ है तो छुटी पचान होगी दवी पचान होगी तो इसमें ग्लॉरी नहीं है जिसको हम दलित कहेंगे, वो जीवन में कभी नहीं उठ सकता, कभी नहीं उठ सकता, क्योंकि उसके तो नाम के साथ ही दलित लगा हुआ, इसलिए वो पहचान सबसे घटिया पहचान है, अगर हम यह कहते हैं, कि वो पहचान काश्ट की है, तो काश्ट की पहचान शहजार साथ सो के तल जाती हों की और फिर हम उसको यह भी बता देते हैं कि यह चोटी है यह बड़ी है और कहते है तेरी तो चोटी पहचान हो गई तो चोटी अगर उसको हम यह कहते हैं कि यह फलाने गाउं का निवासी है गाउं वासी है तो गाउं की पहचान चोटी हो गई यानि गाउं वासी होता है जो सहर वासी है वो बड़ा होता है तो सहर वासी का रुत्वा जादा होता है उसकी पैचान बड़ी होती है और अगर हम यह कहें कि यह राजधानी का वासी है तो उसकी पैचान और बड़ी हो गई और हम यह कहें कि यह भारत देश का वासी है तो भारत यह पैचान हो पूरे पूरे पर लोग का वासी है तो फिर और भी बड़ी पहचान दोगे तो जिस नाम से हम पुकारते हैं उस नाम से पहचान बन जाती है मगर जब एक ही परिवार के एक ही जगे सारे लोग एक से रहते हों तो उनको पहचान की आशक्ता नहीं होती उनके छोटे छोटे गोत तो हो सकते हैं यह इस गोत में हैं मगर बड़ी पहचान के रूप में उन्हें जरूत नहीं होती क्योंकि उन्हें पता ही नहीं है जब भा तो जो बाहर के लोग हैं, उनका पता ही नहीं कि बाहरी लोग कोन हैं, तो उनका कोई डाम भी नहीं, तो यहां जितने हम लोग थे, उनका भी कोई नाम नहीं था, यानि कि हम जो समण क्यलाते हैं, हम समण अब तक नहीं क्यलाए, जब तक कि बाहर से लोग नहीं जाए, तो ब मनुस्य पाली का बड़ है मनुस्य जैसे बुद्धत से बोलते हैं वैसे मनुस्य तो मन का इस से यानि मन का मनुस्य का मतलब हो है मन का या मन से तो यानि जो मन से और मन का यानि हम जो मनुस्य हैं तो हम जो मनुस्य थे हमने अपने आपको कहा समन यानि सम मन जो साम है और जो स है साम का मतलब होता है शांथ शाम वेद्र अपने पढ़ा होगा वो हमारी पुराने वेद्र रहे हैं शारीर के अनरा यहां पानी बहुत है ऐना भूँत हाम जगरते नहीं थे लड़ते नहीं थे हम युद्ध जानते नहीं थे, हमारे यहां सब भाईचरा प्यार था, हम कोई नसा नहीं करते थे, कोई पता नहीं करते थे, कोई चोरी नहीं, कोई वेवचार नहीं, यहां औरतों की इज़त होती थी, तो हम शांत मन के समण लोग थे, यह समण का औरिजिल सब्द है, और जो जो उल्टी आती थी विप्रीत आती थी तो हम उसको बोलते थे वमन तो वमन का मतलब है उल्टे मनवाला यानि असांत मनवाला उल्टे मनवाला उसको हमने वमन कहा क्योंकि वो सारे लोग असांत थे वो लूट मार करते थे उनकी यहां कोई खेती नहीं कोई जमीन नहीं कोई कारोबार नहीं कुछ नहीं तो वह उल्टे-उल्टे काम करते थे तो उसको हमने नाम दिया और कुशुखी वह वह नहीं समस्ते थे उनके यहां आधा रहे बहुत चलता था उनके यहां शय बहुत चलता था अ przy रहे जो सब्ध हैं जहां covered भाशा में शय सब्धों बहुत था तो उन्होंने अपने आपको ब्रहम करके ब्रहमन करके कहा ब्रहमन सब्द पाली का सब्द नहीं है और ब्रहमन सब्द की उत्पति बहुत बात की उत्पति है सुरू की उत्पति नहीं है सुरू में कहीं आपको आधारे नहीं मिलता है तो जो वमन लोग हैं वो विप्रित बंदा हूं इटेलियन बंदा हूं तो उसकी पहचान इटेलियन है वैसे जब बाहर के लोग आए तो यह हमारी आइडेंटिटी है हमारी पहचान है कि हम समण है इसलिए जो संग होता था जो बुर्ण ने बनाया उसमें बुद्ध को महा समण बोला करते थे दो कि क्योंकि वह ओरिजिन यहाया के लोग जानते ब्हसा जाते थोड़ा भी घ्यान लखते है तो वो जानते हैं कि धंपद के अंदर ब्रहमन वग जूटा वग है और जहां जहां ब्रह सब्द आता है वो तो है नीपाली के अंदर जूटे सब्द जोड़े गए हैं जब कोई लिखता है तो अपने हसाब से लिख सकता है जब कोई चापता है तो अपने हसाब से चापता ह हुआ है और यह वह मिटनियों किया हुआ है आपको Лाइंकि भी करना चाहिए गुलाम हम नहीं हो सकते कimetाब एं हमारी नहीं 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 वो मिक्स हो बहुत बहुत लुग है इसको बहुत लोगों ने है कि यह कैसे कैसी साजिसें की हुए है कैसे कैसे इसको मिक्स किया हुए इसलिए पाली जो लोग सीख रहे हैं जाने उनको बहुत फिल्टर करने की आव सकता है तो बुद्ध को महां समण बोला करते थे तो यहां जो हम बोला करते थे आपस में समणा और समणी बोलते थे यान अगर जो वमन हैं उन में वमनी नहीं है, यानि वमनी कोई सब्दी नहीं है और ब्रहमनी कोई सब्दी नहीं है, वमनी का बाद में संस्काइब करके ब्रहमन बनाया गया गया अगर ब्रहमन का ब्रहमनी सब्दी नहीं है, क्योंकि वो लोग महिला लेकर साथ आये नहीं, महिला है उनकी होती तो अपनी महिलाओं को वही अधिकार देते जो उन्होंने खुद रखें अगर चुकि महिलाओं यहां यहां की थी इसलिए महिलाओं को वही अधिकार दिये जो यहां के बाकी लोगों को जिनको शुद्र बोला गया हाला कि शुद्र माने शुद्र होता है सुद तो यह समढ हमारी आईदेंटिटिटी भारतियों होने से पहले जो यह समढ है यानि कि हम समढ होने से पहले पुर समढ बड़ी आइदेंटिटिट्टी और समण की जो सबसे खास बात है कि जब हम समढ़ थे और समढ़ की हमारी आइडेंटिटी थी तो समढ़ के समय कास सिस्टम नहीं था और वर्ण भी नहीं था वर्ण माने तो रंग होता है तो कास सिस्टम नहीं था वर्ण माने एक स्वेत होता था और एक स्वेत होता था स्वेत माने जो बिना रंग की होते थे अवर्ण जिनको बोला करते थे, जिनका कलर नहीं है, उनको अवर्ण बोला करते थे, और जिनमें कलर अच्छा होता था, उनको सेवर्ण बोला करते थे, यानि कि निज रंग के साथ, तो हम सेवर्ण लोग हैं, कलर वाले लोग हैं, काले पिले लोग हैं हम, और वो बिना इसी तरह से किलियर एक एक पाली में सब्द लिखा हुआ है तो जब आपसे यह कहे कोई कि इसमें समढ संग कहा से आया तो समढ संग आपको कहीं पाली में मिलेगा नहीं मगर समढ सब्द मिलेगा और संग मिलेगा बुद्ध ने जो बनाया जो संग बनाया था जहां संगन ज्बूते हैं तो चुए सारे ही समञ थे इस लिएनों ने समण संगं संग नहीं नहीं कहा कूट 새Jan को संग बेरिये संग को संगहीं बोला करते थे आज के समय आज के समय तो कई सारे सभ बने हुए है मिसलमानों का संगाल sindi wavelength जैनियों का संगा संगालjal iki तो आज के समय अपने इस संग को पुछाने संग को एक special नाम देना पढ़ा समढ संग ताकि एक identity हमारी originals कि हम समढ लोग है और हमारे समढ लोग का संग है और जब हम समढ संघ कहते हैं तो इस नौन for woman. It is not for anyone except summer. यानि के ये summer के लावा किसी के लिए नहीं है और summer इसमें आएंगे और summer होना ही इसकी एक सबसे बड़ी जो मानेता है या जो education है जो इसकी यहां आने के लिए eligibility है यो किता है वो summer होना है. अगर आप summer में पैदा हुए है तो इसमें आपका राइट नेचल बनता है और अगर आप summer में पैदा नहीं हुए तो आपका राइट नहीं बनता है इसलिए जब भी summer के बारे में आप से पूछे कोई कुछ भी कहें तो summer का मतलब होता है शांत मन वाले लोग भारत के और और वमन का मतलब पूछे तो वेपरीत मन मारे लोग जानी के जो आता है यह अ ब्रहमन बना है इससे वन बना है इससे वन बना है इसे वंबहन हो गया वम से बम्ति से बमती हो गया इसके बहुत सारे ब्रहंस है मगर इनसे घबरानगा नहिए क्योंकि आप सिर्फ समन के आईडिंटी से गगते ने आने वाली है एक identity हमारी सबसे अच्छी है और यह identity को खतम करने की जette बराया है कि बुराई को शमन करना है तो शमन का मतलब समान करना है सम करना है जनी शांत करना है तो सब्द बदल जाते हैं, अर्थ नहीं बदल जाते, मगर जैसे जैसे पाली पड़ते हैं, निकल जा जाता है, इसलिए आज हम संग को समण संग कह रहे हैं, कुछ बहुत गुदवान आदमी हैं, वो कहेंगे, अरे समण का मतलब तो पाली में साधवी होता है, और समणी का मतलब तो साधवी ह होता है ऐसा दे रखा है वो अर्थ सही अर्थ में नहीं है कारण क्या है कि जो साधू है साधू का मतलब वो उसको बोलते हैं जिसने साध लिया अपने आपको जो से धारन कर लिया है जिसने स्वयम को धारन कर लिया है स्वयम को अच्छी तरह से ध्यान में धारन कर लिया उसक का मतलब बदल कर भिकु और भिकुनी कर दिया तो उन्होंने भिकु क्योंकि साधवी और साधु एक ही जी के अपने आपको साथे थे और जो भिकु और भिकुनी थे वो भर्मन करते थे भर्मन करते करते दिखा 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 दे इसलिए उन्होंने फिक्स जो टर्म थी उसक थाने वाली थी बाद में यह तर्म और ज्यादा बड़ी होती कि इन्होंने बदंत कहा बंते कहा वो उनकी उपाद ही उनकी आजू के साफ से उतरा इसलिए जो लोग जो कहते हैं कि जी सादू का मतलब या साद्वी का मतलब भिकूर भिकूरी होता है या समन का मतलब भिकूरी हमें किस नाम से पोकारा जाता था अरे कोई पैचान तो होगी हमारी पुरानी पैचान बता दे बस कोई पुरानी पैचान नहीं बता सकता क्योंकि ultimate जो पुरानी पैचान है वो समण है और उसको समण पर आना पड़ेगा वो बता ही नहीं सकता क्योंकि क्या बताएगा बहुत ज़्यादा कहेगा आपसे आप दलित हो वो तो आपका सब्द है बहुत ज़्यादा कहेगा शुरू का आश्ट है 1922 का सब्द है बहुत ज़्यादा कहेगा बहुत ज़्यादा कहेगा मून लिवासी है वो तो अभी बताय केगा जम्बू दीप से पहले क्या बोलते हैं हमको जम्बू दीप में रहते हैं उनको जम्बू दीप बाद ही बोल सकते हैं उससे पहले क्या पैचान है हमारी कोई नाम तो हमारा होगा हम लाखों करोड़ों की संख्या में हैं बिना बिना पैचान के घूम रहे हैं क्या हम हम हमारी को पहचान ही नहीं है हम बिनापैजरं के यहांंगा च prototypes नहीं रहुत कि करते समझते नहीं सोच ःगे समझेंगे तो महासरमण को कहां से महा समन है Each हम तो समढ हैda इसका बाप महा समढ होगा सका बेटा समढ नहीं होगा क्या इसको बिलकोल अच्छी तरह से बंदें रखे सारे हमारी मैंसे आंगे जो आपको बड़ा कहां से लाए हम कहीं से यह लाए भाई हम तो तो रोज कसला लेके खोथतेंगड़ और कोई ना कोई हीरा उस्में से निकाल लेते हैं हमारे तो बहुत हीरे दवे पड़े हैं वह रजप कासला लेका सबस्मरन की है जो समढ़ाक्षण की आइडेटिटी है पीछे की कोई पहचान नहीं मिलती थी आज के अंदर और इसमें ना जाती है ना समर्ण कभी पैसे लिए जिते थे समर्ण संग के अंदर ना कोई नेता होता था समर्ण संग के अंदर सारे बरावर होते थे समर्ण संग के अंदर जो लोग आते थे तो गले मिलते थे और जब गले मिलके जाएंगे तो अपनी रोटी लाके खाते थे तो हम भी खाते हैं तो जमीन पर बैठते थे तो हम भी जमीन पर बैठते हैं तो सारे काम वही करते हैं जो समर संग में पहले होते थे इसलिए हमें चिंता नहीं है हम बहुत तेजी से खटे होते जा रहे हैं कोई खटे बनेगा कोई किसी का पैसा ले नहीं सकता सब को अपना खर्चा करना है तो अपना खर्चा आदमी करेगा उतना ही करेगा जतना है तो कोई किसी का पैसा लेगे भाव नहीं सकता तो जगड़ा हो गए नहीं तो यहां नेता का पद नहीं है या पद नहीं है तो जब पद नहीं या पोश्ट नहीं है तो कोई किसी को क्या पद देगा और क्या पद लेगा तो जगड़ा ही खतम हो जाएगा तो जगड़ा होगा नहीं यहां सबकी बात सुनी जाती है और सबकी बात का फैसला कोई एक व्यक्ति नहीं करता है तो संग से लड़ेगा कौन किसने कोई बात कही और उसको बड़ा ये गुमान है, मेरी बात तो बहुत अच्छी है, तो कर ले ट्राइब भई, संग में लेया, फिर फूजल लेया, और भैस कर आङा ले, तेरी बात अच्छी होगी, तो दुनिया को इताकत रोप भी सकती, और तेरी बात खराव होगी तो दुनिया कोई ताकत उसको पास नहीं कर सकती क्योंकि संग में कोई लालस तो है नहीं कोई संग सत्ता के पिछनी भागता क्योंकि कभी राजनीती में नहीं गया तो राजनीती में हम भी नहीं जाएंगे भाई अगर कोई आदमिया बहुत ज्यादा नाम कमाता है बहुत ज्यादा उसका बाबा होता है सब कुछ होता है और किया जी ये तो बड़ा नाम कमा रहा है तो नाम कमा के करेगा भी क्या नाम कमा के चला जाए, यहां कोई पद पोश्ट है नी संगों को तो ले के जा नी सकता, संग तो कहीं जाएगा नी तो जा मर जा जाके अकेला कि दो-चार-पांच लोग गुट बनाते हैं और गुट बना के सोचें कि हमारी चले तो चला ले भई दो-चार-पांच लोगों की नहीं चलती है, यहां तो सब की चलती है तो यहां तो वही चलेगी जो सही बात है कोई कुट बना के देख ले अभी पिछले कुछ दिनों में कुछ लोगों ने उनको समझ में नहीं तो यहां सकते संग्थन में तो होती है तो मतला है महां पैसा है सब कुछ है वह तो तो उसके लिए हुग गई होगा यहां ऐसा कुछ नहीं है मगर यहां आपको मिलेगा सब कुछ क्यों मिलेगा सब कुछ क्यों कि संगे सक्ती होता है संग में शक्ती होती है जहां लोग इखटे होते हैं उनकी बात को सब लोग मानते हैं उनको मानना पड़ता है और संग कभी एजिटेशन में या परदसम नहीं जाता है, उसको जोत नहीं पड़ती, संग अपनी बात कहता है, वो बात चली जाती है पूरी दुनिया में और लोगों को मान नहीं पड़ती है, क्योंकि लाखो करोड़ों लोग एक साथ बोलते हैं, लाखो करोड़ों लोग एक बात को कहत संग में जो समण लोग है, उनका भिस्सा होता है, वो भी जो चुनावनाब लड़ते हैं, जाते हैं करें, संग नहीं जाएगा, मगर जो समण लोग हो तो लड़ेंगी, इतने सारे करोड़ों में संग हैं, जिसको लड़ना जा के लड़े, मगर संग के अंदर ये बीमारी नहीं आएगी बाई, ना ये पॉलिटिक सी बीमारी आएगी, ना ये नेतागरी की बीमारी आएगी, ना ये पैसे की बीमारी आएगी, संग इससे पहले भी बिलकुल अलग था, संग अभी भी इससे बिलकुल अलग है, इसलिए संग मजबूत है, संग में कोई वायरस ही न लिए जाएगा पुरा देस होता है संग छोटे मोटी चीज़ नहीं बनाता चोटी मोटी चीज़ नहीं बनाते हैं वो लगत रहते हैं आपस में तेरी दुकान ऐसी मेरा घर ऐसा आते हैं यह कर लिए लोग ताल लगा देते हैं संग बहुत प्योर होता है अच्छा होता है इसलिए संग के हम ऐसा जीवन में जुड़ने के फायदे ही इसका कोई नुफसान नहीं है और इसकी जो लाइफ है लाश्ट लाइफ रहती है यह कभी नहीं मरता संग जब मरेगा जब समड सारे मर जाएंगे दुनिया में दो समड जिंदा रहेंगे संग जिंदा रहेगा और कोई बुसके नहीं है बरतं बद को तो जब नहीं से तो समड़ को संग ने उनको अनको सजा दी और वह सज़ा माननी पड़िधे और सटा डंवी 105 नहीं हो टीए नन का नियम होता है उसको कोई टाल नहीं सकता इसलिए बावा साव उम्बेटकर ने हमको और नहीं के लिए कहा यानि संग बनाने के लिए कहा हम ने 39 लाग बना लिए टुकड़े कर लिए अपने टुकड़े करके रो रहे हैं सारी चीजे हमारी चलिए अब कोई डाउट नहीं है कि हमारे पास कुछ है किसी को उम्मीद लगती हो तो अभी भी सपने हो तो सपने से बहां निकल जाए अब तो यह घर संग है इस संग के घर म के नियम नहीं मानोगे तो संग नहीं है इसलिए इसके नियम सब लोग मानते हैं इसलिए इसके नियम पर सब चलते हैं इसलिए इसके लिए काम करते हैं और तन मन से करते हैं धंतों लेते हैं नहीं संग धंगा क्या करेगा क्योंकि जिसके पास में सारे के सारे लोग काम करन है हम बात के लोग क्या है हम कैसे काम करते हैं कैसे नहीं काम करते हैं इसकी जानकारी नहीं पहुंच रही है लोग यह समझ रहे हैं कि यह भी कोई संग्ठन है जिसमें ठनी हुई है संग्ठन है यह संग्ठन नहीं है यहां कुछी ठनी हुई है यहां तो भाई चारा है प्यार लोगों को पता नहीं चलेगा वैसे बहुत तेजी से समरसंग के कंसेप्ट के वारे में लोग जा रहे हैं हमारी कमी है कि हम तक पहुंचा नहीं पा रहे हैं इसलिए सब लोग अपने वीडियो बनाएं सब लोग अपने वाट्स अप लिखे हैं सब लोग जिस भी तरीके से ब तो लोग ऐसे घर को ढून रहे हैं आप घर का पता बताईए लोग आ जाएंगे लोग आ जाएंगे संग तो अलड़ी बन चुका है बस बड़ा हो जाएगा मजब हो जाएगा तो घर बैठे सारी चीजें जो समयनार में लिकी हैं मिलेंगी गारंटे मिलेंगी दुनिया की हैं और जो लोग नहीं जुड़े हैं वो पिटे हैं और जो लोग जुड़ेंगे वो जीतेंगे और जो लोग नहीं जुड़ेंगे वो पिटेंगे जो लोग जुड़ेंगे वो हमेसा जीतेंगे जिनके पास संग होता है उनने कोई हरा नहीं सकता जिनके पास संग होता है ह वो हमेंसा जीतेगा इसलिए संग अगर आपके पास होगा तो आप हमेंसा जीतोगे, इसम्हा कोई संग्थन बनाते रोगे तो कभी नइचीत पाओगे क्योंकि संग्टनों की संग्या बहुत ज़्यादा है वो आपस में लड़ते रहते हैं संग हमैसा एक होता है संग कभी दो नहीं बनते अगर दो संग बनेंगे तो उनमें एक संग्टन होगा या दोनों संग्टन होंगे संग एक ही रहता है क्योंकि संग की विचाधारा दो प खास काम नहीं करते हैं बस वो थोड़ा-थोड़ा काम रोगोज करते हैं निरंतर उनका काम होता है हमेसा उनका काम चलता रहता है उनका काम कभी बन नहीं होता क्योंकि जिद्ध है जीतने की और जिद्ध है जुड़ने की और जुड़ने के लिए संग बनाना जरूरी है संग किये सकती धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तिमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free हैं आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप youtube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या permission लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्ही की बात को सरलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेणं गच्छामी संगं सरेणं गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सर्नं गच्छामी दूतियं पी धम्मं मर्सेणं गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सर्नं गच्छामी दूतियं पी संगं सर्नं गच्छामी दोखियं पी सन्यम सर्णं कच्छामी तरतियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी दोखियं पी सन्यम सर्णं कच्छामी तरतियं पी सन्यम सर्णं कच्छामी साथू, साथू, साथू साथ, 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 दोखिये झाल, बुद्धं सर्णंन कच्छामी झाल झाल